नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi और जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है।
आज का ये वीडियो
इसके पीछे वजह ये है कि हम हैं उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात का एक गांव है बेहमई। बेहमई गांव न केवल उत्तर प्रदेश में बल्कि पूरे विश्व पटल पर जाना जाता है, पहचाना जाता है। और इसकी पहचानने की जो वजह है वो ये है कि जो एक दस्यू सुंदरी रही थी फूलन देवी, दरअसल इसी गांव में उनको कई दिनों तक रखा गया था और उसके बाद उनका लगातार कई लोगों द्वारा बलात्कार किया गया था। यही नहीं, उन्हें निवस्त्र करने के बाद गांव के ही एक कुएं पर लेके जाया जाता है और कुएं पर ले जाने के बाद फिर उनसे कहा जाता है कि आप पानी भर के लेके आइए। जब ये सब चलता रहा तो इसका प्रसिद्ध प्रतिशोध उन्होंने लेने के लिए अब वहाँ से अपने एक टीम बनाती हैं, मतलब एक गिरोह बनाया जाता है और गिरोह बनाने के बाद फिर वो वापस इसी गांव में आती हैं और इस गांव में आने के बाद बताया जाता है कि जिन्होंने उनका रेप बलात्कार किया था उनका तो वो कुछ नहीं बिगाड़ पाई, लेकिन गांव के ही 22 लोगों को एक लाइन में खड़ा किया और उन्हें एक साथ गोलियां मारकर मौत के घाट उतार दिया। अभी हम उस गांव के सिमाने यानी कि बाहर हैं, यहाँ से करीब 500 मीटर के आसपास वो गांव है। तो हम पहली बार उस गांव की तरफ जा रहे हैं। मैं भी चाहूँगा कि इस गांव को आप कम से कम इस मोबाइल के माध्यम से, इस कैमरे के माध्यम से देखें कि आखिरकार वो गांव कैसा है, कैसा नहीं है। तो आप बने रहिए हमारे साथ और चलते हैं हम उस गांव की तरफ। गांव को देखकर बिल्कुल ऐसे फील हो रहा है जैसे फिल्मों में दिखाया गया था। अभी वही छोटे कच्चे उच्चे रास्ते हैं, पुराने घर हैं और मिट्टी के बने हुए घर हैं। इतना फेमस होने के बावजूद भी यहाँ तो बड़े दूर दराज से भी लोग आते रहे होंगे, लेकिन पता नहीं कभी किसी ने इस गांव पे ध्यान दिया ही नहीं दिया है। गांव पे ध्यान देना चाहिए था। शहीद स्मारक तो ये है, इसमें लिखा हुआ है कि 14 फरवरी 1981 शनिवार का दिन था वो, शाम चार बजे के निम्न निहत्थे निर्दोष कर्मवीरों ग्रामजनों का डाकुओं द्वारा सामूहिक नरसंहार स्थल। तो ये है वो स्मारक स्थल और वो कुआं कहाँ है।
दोस्तों, मैं उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात के गांव बेहमई में हूँ। वो बेहमई गांव जो अक्सर चर्चाओं में रहता है, जिसकी गूंज न केवल हिंदुस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में फैली थी। चौदह फरवरी साल 1981 का वो दिन था जिस दिन ये पहली बार गांव लोगों के दिमाग में आया था, लोगों के बीच चर्चाओं में आया था। दरअसल चर्चा शुरू होती है इस जगह से, हालांकि अब उसके नामो निशान पूरी तरह से मिट चुका है। यहाँ पर कभी कुआं हुआ करता था और उस कुएं से लोग पानी पीते थे और जब पानी पीते थे तो बताते हैं कि ये बराबर में ही, इसके पास में ही जमुना नदी है। जमुना नदी की जब बाढ़ आती है तो उस बाढ़ की वजह से इस कुएं के जो अंश थे वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो चुके हैं। गांव के ही लोग हैं, ग्रामीण हैं, हम इनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे क्योंकि इनके बुज़ुर्गों ने वो दृश्य, वो चीज़ें ज़रूर देखी होंगी और ये इस गांव के बालक हैं। अब तो खैर ये भी, इनकी भी उम्र पैंतालीस से ऊपर हो रही होगी।
हाँ ऊपर ही है।
तो इन्होंने क्या सुना क्या नहीं सुना, इनके माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। ये यहाँ पर कुआं हुआ करता था ना?
जी, यहाँ पर चार चार खंबे जैसे कुआँ का नमूना होता है, उसी प्रकार से चार खंबे थे।
तो कैसे? हाँ। हम्म।
जब जमुना जी की बाढ़ आई तो कुआँ तो काफ़ी गहरा होता है तो वो जमुना जी की बाढ़ के कारण उसी में ढह गए वो वो खंबे उसी में चले गए।
हम्म। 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 हम्म।
ये सब एक सा हो गया है अब।
हम्म।
आज स्थिति ये है कि यहाँ नामो निशान नहीं।
जैसे ही ये कुएं का नामो निशान मिट चुका है तो कहीं ना कहीं उस घटना की भी यादें धीरे धीरे ख़त्म होने की ओर हैं।
वो घटना से इस कुआँ से कोई संबंध नहीं है।
लेकिन कहा जाता है कि जैसे कि अब पिक्चर आई थी बैंडिट क्वीन, अगर हम गूगल पर सर्च करें तो एक कुएं का जिक्र आता है कि फूलन देवी जो कि दस्यू सुंदरी रही थी, उनको इस गांव में रखा गया।
क्यों? आता है। हम्म। हम्म। हम्म।
कई दिनों तक रखने के बाद कई लोगों ने उनके साथ बलात्कार किया।
हम्म। हम्म।
इस गांव के लोगों का उस बलात्कार में कोई हिस्सेदारी नहीं थी, कोई मतलब मतलब नहीं था।
नहीं, कोई ऐसे ना।
लेकिन जैसा कि अब दिखाया गया है आज तक, उसमें बताया जाता है कि इस गांव के लोग चुप रहे, खामोश रहे और जिन जिन ने फूलन देवी के साथ वो हादसा किया था उसका बदला लेने के लिए वो यहाँ आती हैं। उनको ये खबर मिलती है कि वो सारे लोग, चाहे लाला राम हो या श्री राम हो, ये सब उसी इसी गांव में हैं।
हाँ हाँ।
लेकिन वो उस दिन इस गांव में नहीं थे और आकर एक जगह उन्होंने इस तरह से गोलियां चलानी शुरू कर दी। ये तो वो जो मैंने सुना है, जो मैंने टीवी पे देखा है, जो मैंने पिक्चर देखी है, लेकिन आप इस गांव के बाशिंदे हैं, आपने क्या देखा, क्या सुना, क्या बात थी?
जी जी जी। बिल्कुल। बात यह है कि इस गांव में कोई बदमाश से ऐसा व्यवहार करने की कोई हिमाकत नहीं करेगा। ये पहली बात तो एक ये है।
हम्म।
आप भी बखूबी से जानते हैं, हम भी जानते हैं, क्योंकि उनके पास राइफलें हैं, अच्छे अच्छे औजार हैं और डरने की तो हिम्मत करेगा भाई।
हम्म।
उनके सामने कौन बलात्कार कर सकता है, किसकी हिम्मत है, कर सकता है। और रही बात ये कि यहाँ बदमाशों का मैन अड्डा भी रहा है, क्योंकि बेहड़ गांव, बीहड़ पट्टी का गांव है।
हम्म।
जब मैन अड्डा रहा तो इधर श्री राम लाला राम कुछ हमारी बिरादरी के पाए जाते हैं, वो ठाकुर थे, वजह ये रही तो उनकी मुठभेड़ होती रही, बातचीत, कहीं उन्होंने वो मान सिंह को मारा, कहीं किसी को मारा, ऐसे ऐसे वैमनस्यता हुई।
हम्म।
तो फूलन को ये लगा कि श्री राम लाला राम जो है ठाकुर हैं, ये बेहमई वाले उनको पनाह देते, उसी से जो है विक्रम मल्लाह की हत्या की, मर्डर किया गया।
हम्म। अच्छा, तो विक्रम मल्लाह की हत्या हो चुकी थी ना?
हाँ, यहाँ नहीं हुई थी, इधर।
हो चुकी थी इस घटना से पहले।
हाँ हाँ, इस घटना के पहले इधर बताते हैं महदेवा, देखो इतनी याद नहीं, सुनते हैं वही हम बता रहे हैं।
हम्म? हाँ। हाँ।
उस समय हमारी ये उम्र थी नहीं जो कि हम देखे हों या उस घटना को देख करके हम आपको बताते हों।
अच्छा, मतलब उस वक्त आप बच्चे रहे होंगे, गोद में खेल रहे होंगे, है ना?
हाँ, बच्चे रहे। हाँ हाँ।
दो तीन साल की आसपास के आपकी
बस ऐसे ही होगी आयु हमारी।
तो ये गांव के ये गांव के लोग हैं ये भी?
ये गांव के लोग हैं, इनकी उम्र है, इनके उम्र के लोग
बाबा
इस बारे में हम कुछ नहीं बता सकते।
नहीं
हैं जी?
ना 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 ना।
बता दो, कोई बात नहीं।
ना बताना मत।
हम बतावें, अब देखत देखत हम भी बूढ़े हो गए और जो यहाँ जिन्हें कराया है एक कांड भाव वो भी गुजर गए। हमें लाभ तो कुछ दिखा नहीं है, या तो एक टीवी पिक्चर सी बना जो देखो तो ना एक सूतर मड़ाए का पौ लेखा जोखा और बातचीत सुन के गांव की ले गए। हमारा तो गांव आज तक खंडित पड़ा हुआ है। बताओ तुम लोग क्या कर रहे हो, हमें ये बात को उत्तर दो। है का होगो को कुआ बावरी और यू दुनिया बाय वाला का फूलन देवी के साथ में बलात्कार करुआ, कीने देखो को का बलात्कार करुआ, सब गलत चीज है।
ये बात बिल्कुल सही है, इनका गुस्सा लाजमी है। इस गांव को ज़रूरत थी शिक्षा की, इस गांव को ज़रूरत थी बिजली की।
हैं? आज की थोड़ी
बिजली आए हुए मुश्किल से पाँच साल के आसपास हुए हैं। ये वाकई ये मुद्दे उठने की ज़रूरत है। शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, यहाँ इस गांव में कोई एक स्वास्थ्य केंद्र तक नहीं है। अगर किसी व्यक्ति को कोई बीमारी हो जाती है, कोई परेशानी हो जाती है, वो सीधा यहाँ से शहर की तरफ भागेगा और तब तक
अरे आज एक औरत मर गई, कोई सुविधा न थी, रात में लेकर गए वहां तक और उर, उरई न पहुंच पाए, खत्म हो गई।
हम्म।
आज वो जल के आई, कोई सुविधा है इस गांव से?
जबकि
बस आए और पौ पौ ले जाए कि टीवी बनाए रहे, दिखाए रहे, पई फायदा ले रहे। ई गांव के सबरे जितने आदमी यानी उसमें गवाए थे और मौजूद कांड देखो वो भी ले गुजर गए। गांव के पेड़ पौधे और कुआ बावरी ले निकल गए और यहाँ कुछ नहीं हुआ। हमें समझ में ना आती ई को मतलब का है, का, का आप लोग करत का न करत।
लगभग 600 लोग हैं जो यहाँ पर वोट डालते हैं, चाहे ग्राम प्रधान का हो, चाहे वो जिला पंचायत का इलेक्शन हो, चाहे वो विधायक का हो, सांसद का हो। यहाँ लोग वोट मांगने तो आते हैं। हालांकि हमें अगर कोई अच्छी बिल्डिंग के नाम पर यहाँ दो चीज़ दिखाई देती हैं, एक चौकी दिखाई देती है, दूसरा ये विद्यालय दिखाई देता है जो कि प्राइमरी पाठशाला है। और प्राइमरी पाठशालाओं की हालत कैसी रहती है, वहाँ पर किस तरह से बच्चों के प्रति ईमानदारी से काम किया जाता है, नहीं किया जाता है, वो भी आपने देखा भी होगा, जग जाहिर भी होगा कि प्राइमरी से पढ़ने वाले जो बच्चे होते हैं आजकल कितना कुछ आगे बढ़ पाते हैं। मैं कहता हूँ कि छोटी मोटी नौकरी भी हासिल नहीं कर पाते, आठवीं पढ़ने के बाद उससे आगे बढ़ भी नहीं पाते। यहाँ वाकई इस रोड को ऐसी कनेक्टिविटी देनी चाहिए थी जिस कनेक्टिविटी के साथ यहाँ से आने जाने की सुख सुविधाएं थोड़ी बढ़ जाती। आज भी ये गांव बहुत मशहूर है, किताबों में देख सकते हैं आप, गूगल पे सर्च कर सकते हैं, तमाम वीडियो में देख सकते हैं, तमाम फिल्मों में देख सकते हैं।
मशहूर तो भारत में पहला पहला गांव है, लेकिन सुविधा सुविधा नहीं है एक, एक ऊपर सर।
लेकिन जहाँ ज़रूरत होती है जिस चीज़ की, सड़क तक नहीं है ठीक से। अगर हम देखें
अब ये पुल हमारे नाम से था, हमारे गांव के नाम से था।
हम्म।
अब यहाँ आ, आने जाने के लिए सड़क भी नहीं है, बस वहाँ पुल मान लो सरकार ने बनाए तो उधर इस रोड हो जाए हैं।
वो तो आपको पुल दिखाई ही दे रहा है ना इधर से,
अब यहाँ से हम पैदल फिर जावे खप के एक किलो
इस गांव से अगर हम उस पुल पे जाने की कोशिश करें, जो पुल अगर आप आप दूर से देखने की कोशिश करेंगे तो वहाँ तक पहुँचना गांव वालों के लिए आसान काम नहीं है।
पैदल जाने पड़ेगा। हाँ
कई किलोमीटर तक, कई किलोमीटर
नामुमकिन है।
अभी जमुना भर जाए आए के वो पाँच किलोमीटर को चक्कर काट के पुल पर जाए हैं।
घूम के जाना पड़ेगा। जी, बहुत बढ़िया बात कही है कि अगर इस पुल पे जाना होगा तो पाँच किलोमीटर।
हाँ हाँ पाँच किलोमीटर चक्कर काट के जाने पड़े हम लोगन के। यहाँ जमुना जी आए के कचरा में बढ़ जाए, कोई सुविधा नहीं है। यहाँ से हमको रोड मिलना चाहिए तब हम हमारा गुजारा सही होता। गलत कह रहे?
सही बात है, इस गांव के लोगों का आक्रोश लाजमी है, सही भी बनता है कि जो भी यहाँ पर आया है वो सिर्फ बेहमई को उस रूप में पहचानता है कि एक कुआं था, कुएं से एक दस्यू सुंदरी जिसका नाम फूलन देवी, उसको निवस्त्र किया गया, उसने यहाँ कुएं से पानी भरवाया, उसके साथ गलत काम किया।
यहाँ आदमी पिक्चर बनाए नहीं जिसमें
लेकिन इसके इतर भी कई कहानियाँ हैं जिन कहानियों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ मीडिया को भी उतना ही ध्यान देने की ज़रूरत है और साथ ही सरकार तक वो बात पहुँचाने की ज़रूरत है। आखिरकार ये क्या चाहते हैं लोग, इनकी बात मेरे ख्याल से आई नहीं। यही कारण है कि मैं गांव के कई लोगों के पास गया, लेकिन इस मुद्दे पर बातचीत करने को वो कभी तैयार ही नहीं होते हैं। और जब इस मुद्दे के चक्कर में जो गांव के ज़रूरी मुद्दे हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य है, बिजली, वो सब दब के रह जाते हैं। इसलिए शायद इस गांव का कभी भला नहीं हो पाया। और गांव की अच्छाई की इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं, ये मैं नहीं कहता, ये गांव के लोगों का ही दावा है कि जो सामने चौकी बनी हुई है उस चौकी में शायद आज तक भी कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ है, यानी कि ज़ीरो ज़ीरो नंबर है उसमें। जबकि किसी भी थाने में आप जाओगे तो दस बीस पचास मुकदमे हर महीने लिखे जाते हैं, यहाँ कोई मुकदमा नहीं लिखा जाता। तो इस गांव के किस तरह के चाल चलन हैं, इस बात से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई जब मुकदमा ही नहीं है तो ये लोग किस तरह से रहते होंगे, यानी कि आपस में अच्छे से मेल भाव से रहते हैं।
आप लोग पत्रकार हो या मीडिया वाले आओ तो आप यो रचका सरकार के दिखाई दिया था भाई जी कुछ इनकम करा तो वो हमने जाना, लेकिन हम देख रहे चालीस पचास साल कांड हो गई, सुविधा कुछ न मिली बराबर।
सुविधाएं कोई नहीं।
हाँ बराबर ये फोन बराबर अधिकारी बराबर फलानी चीज ढिकानी चीज। अब का हुआ जब हम ले गुजर गए, मान लो हमारे पुरखन ने देखो तो कांड और उसमें मरे भी, वो गुजर गए, गवाह भी गुजर गए और आज हमारी सबकी नौबत आएगी।
ये बात जैसे मैंने आपको बताने की कोशिश की, इस गांव के जो कुएँ से बात शुरू हुई थी और हम गांव में अंदर भी गए, लोगों से मिलने की भी कोशिश की, पुराने लोगों से बातचीत करने की कोशिश की। गांव की आज एक महिला थी जो ख़त्म हो हो चुकी हैं, तो इसकी वजह से भी कुछ लोगों ने बातचीत करने से हमसे मना कर दिया। और बातचीत ना करने की वजह यह है कि जो गांव वाले कहना चाहते हैं, उनके मन में जो बात है वो कभी बाहर आई नहीं। और इनका ये दावा है कि फूलन देवी की जब हाथ में हथियार था तो उनके साथ ऐसा कैसे हो सकता है। बस आज तक इस बात का इन्हें जवाब मिल नहीं पाया। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को बताने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। आप जहाँ भी रहें अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।